Welcome back to Shahida Naz easy daily recipe. आज की मेरी रेसिपी है बहुत ही आसान, हेल्दी और मज़ेदार mix veg kadhi. तो चलिए शुरू करते हैं बनाना।
वेजिटेबल कढ़ी बनाने के लिए मैंने यहाँ कुछ वेजिटेबल्स लिए हैं, जिसमें मैंने ड्रम स्टिक, फ्रेंच बीन, गाजर, आलू, बैगन और गोभी लिया है। बैगनों को मैंने अभी कट नहीं किया है क्योंकि वो ऑक्सीडाइज हो जाते हैं, तो जब मैं वेजिटेबल्स को डालूंगी फ्राई करने के लिए तब मैं बैगनों को कट करूंगी। मिक्सर में मैं ले रही हूँ एक बड़ा चम्मच बेसन और चार बड़े चम्मच हम इसमें दही डालेंगे।
इसमें मैंने चार बड़े चम्मच या एक कप के बराबर दही ऐड कर दिया है और अब मिक्सर में इसे फेंट लेंगे।
दही बेसन को मैंने फेंट लिया है और अब दूसरे मिक्सर में मैं ले रही हूँ दो हरी मिर्चें, इसे टुकड़ों में तोड़ लिया है, एक इंच टुकड़ा अदरक का, आठ से दस कलियां लहसुन की, इसे पीस लेंगे। अदरक, लहसुन और हरी मिर्ची को मैंने पीस लिया है और इसे मैंने थोड़ा दरदरा रखा है। कढ़ाई में एक बड़ा चम्मच तेल गरम करेंगे। तेल जब अच्छे से गरम हो जाएगा तो इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच जीरा, आधा चम्मच राई, दो सूखी लाल मिर्चें, दो से तीन पिंच हींग। थोड़े से कड़ी पत्ते मैं अभी डाल रही हूँ और थोड़े मैं बाद में भी डालूंगी। इसके बाद जो हमने अदरक, लहसुन और हरी मिर्ची को पीसा है इसको भी हम इसमें डाल देंगे। कुछ सेकंड्स तक इसको फ्राई करेंगे। इसके बाद इसमें हम वेजिटेबल्स डालेंगे और बैंगनों को भी मैंने कट कर लिया है। अब दो से तीन मिनट सब्जियों को फ्राई करेंगे। दो से तीन मिनट मैंने सब्जियों को फ्राई कर लिया है। अब इसमें हम ऐड करेंगे हल्दी one fourth teaspoon, one fourth teaspoon मैं लाल मिर्च का पाउडर ऐड कर रही हूँ। तो ध्यान रखें कि हमने इसमें हरी मिर्ची भी ऐड की है, तो अगर आप तीखा ज़्यादा नहीं खाते हैं तो लाल मिर्च का पाउडर ना डालें, या फिर जितना आप तीखा पसंद करते हैं उस हिसाब से थोड़ी सी आप लाल मिर्च ऐड कर सकते हैं। इसे मिक्स करेंगे। इसमें फेंटा हुआ दही और बेसन डालेंगे और तुरंत ही हम इसमें पानी ऐड करेंगे, एक से डेढ़ ग्लास के बराबर, और इसका पूरा पानी हम ले लेंगे।
और अब इसमें उबाल आने तक हम इसे चलाते रहेंगे ताकि इसमें फटने का डर ना हो। कढ़ी में अच्छे से उबाल आना शुरू हो गया है। अब इसमें हम नमक भी ऐड कर देते हैं। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से ऐड करेंगे और साथ में हम इसमें करी लीव्स भी डाल देंगे। इसमें अच्छे से उबाल आ गया है। अब कढ़ी जो है वो फटने का डर बिल्कुल भी नहीं है। गैस के फ्लेम को बिल्कुल लो पर कर देंगे और ढक कर हम इसे सात से आठ मिनट पकाएंगे ताकि जो सब्जियां हैं वो अच्छे से पक जाएं। सात से आठ मिनट हो चुके हैं और कढ़ी भी हमारी बनकर रेडी हो गई है। अब मैं आपको इसे सर्व करके दिखाती हूँ। सब्जियां अच्छे से गल गई हैं। तो ये गर्मा गर्म मज़ेदार हेल्दी वेजिटेबल कढ़ी बनकर तैयार हो गई है। और इस वेजिटेबल कढ़ी को आप बनाकर ज़रूर देखिए, बनाने में आसान है, झटपट बन जाती है और खाने में भी बहुत ज़्यादा मज़ेदार लगती है। इसे आप सर्व कीजिए गर्मा गर्म चावलों के साथ। और आज की मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आई है तो वीडियो लाइक ज़रूर करिए, साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए ताकि इसी तरह की मज़ेदार और हेल्दी रेसिपी का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले और आप मेरा कोई भी वीडियो मिस ना करें। तो जल्दी ही मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में।